Gaming PC versus gaming console सदियों से जो है भाई इस टॉपिक पे डिस्कशन और लड़ाई चलती आ रही है। इस टॉपिक पे भाई जितनी भी वीडियोस बनी हुई है ना यूट्यूब पे, सब लोग यही कंपैरिजन करते हैं कि पीसी बड़ा है, कंसोल छोटा है, कंसोल सस्ता है, पीसी महंगा है। बट आज की इस वीडियो में ना भाई मैं एक ऐसा gaming pc उठा लाया हूं एमएसआई की तरफ से, जो भाई playstation 5 के ही प्राइस का है एंड साइज भी आप देख लो भाई playstation 5 से भी छोटा साइज है और हल्का थोड़ा भारी है इससे, बट बराबर ही है समझ लो। एंड भाई ये पीसी कैसी परफॉर्मेंस देगा PS5 के मुकाबले, वो हम इस वीडियो में टेस्ट करेंगे। प्लस एक छोटा सा डिबेट भी करेंगे कि आपको पीसी लेना चाहिए या PS5 लेना चाहिए, तो उसका भी आंसर इसी वीडियो में आपको मिल जाएगा। सबसे पहले तो भाई ये जो gaming pc है ना एमएसआई का, ये है क्रिएटर P55, sorry P55 नहीं P50 है इसका मॉडल नंबर। एंड स्पेसिफिकेशन की बात कर लेते हैं भाई, इस पीसी में ना हमें मिलता है आई सेवन इलेवेंथ जनरेशन का प्रोसेसर, जबकि अपना जो playstation 5 है इसमें हमें AMD का कस्टम सीपीयू मिलता है। रैम की बात करें तो दोनों ही डिवाइसेस में हमें 16 जीबी की रैम मिलती है। स्टोरेज में playstation 5 में 800 समथिंग जीबी की एसएसडी मिलती है फास्ट वाली, बट ये जो पीसी है ना इसमें हमें 512 जीबी की एसएसडी मिलती है एंड साथ में 1 टीबी की हार्ड डिस्क भी मिलती है, यानी इसकी टोटल स्टोरेज हो गई 1.5 टीबी की। बट स्टिल PS5 की एसएसडी ज्यादा स्पेस की है तो फास्ट तो यही है। जीपीयू की बात करें तो इस एमएसआई के प्री बिल्ड में हमें मिलता है RTX 3060 12 GB का जीपीयू एंड PS5 के अंदर हमें AMD की तरफ से कस्टम जीपीयू देखने को मिलता है। एमएसआई वाले पीसी में हमें ऑपरेटिंग सिस्टम में विंडोज 11 मिलेगी एंड PS5 में अपना ही भैया ऑपरेटिंग सिस्टम है अलग लेवल का। तो ये तो भाई मोटा मोटे स्पेक्स हो गई। प्राइस की बात करें तो PS5 India में भाई 55,000 एमआरपी पे आ रहा है, बट बीच बीच में ऐसे मतलब स्टॉक की दिक्कत आती है तो ब्लैक होता है, सत्तर अस्सी हजार रुपए में भी बिका है ये। पर्सनली मैंने 96,000 का लिया था लॉन्च के टाइम पे, जब इंडिया में लॉन्च नहीं हुआ था, दुबई का मंगवाया था। अभी भी अगर स्टॉक आ जाता है तो पचपन हजार में बेचते हैं दुकान वाले, वरना साठ सत्तर हजार रुपए तक भी चला जाता है। एंड ये एमएसआई का जो पीसी है भाई, ये वैसे तो एक लाख रुपए से ऊपर का है, बट हमें डिस्काउंट विस्काउंट लगा के ऑफलाइन एसएमसी से लेकर आए थे हम, अराउंड एट्टी थाउजेंड रुपीज का पड़ा था। तो अगर आप playstation 5 के ब्लैक के प्राइस एंड इस पीसी के प्राइस को कंपेयर करोगे तो सत्तर अस्सी हजार के ही दोनों डिवाइस है। हालांकि PS5 officially वैसे 55 का है, बट वैसे दोनों का कंपैरिजन बनता है प्राइस के मामले में देखोगे तो क्या ही फर्क पड़ रहा है ना, दस पंद्रह हजार का ही तो डिफरेंस है। अब बात करते हैं gaming console versus gaming PC की। सबसे पहली तो भाई बात आती है प्राइस को लेकर। जनरली जो कंसोल्स होते हैं वो सस्ते होते हैं कंपेयर टू पीसीज, क्योंकि PS5 जो परफॉर्मेंस आपको पचास हजार पचपन हजार में दे देगा ना, इसी सेम परफॉर्मेंस के पीसी ज्यादातर एक डेढ़ लाख रुपए से के ऊपर के आते हैं। ये हमारा केस थोड़ा सा डिफरेंट है तो उसके बारे में बात करेंगे भाई। कंसोल का एक अच्छा एडवांटेज है कि वो इजी टू यूज होते हैं। अब पीसी में ना बड़ी झंझटें होती है विंडोज की, सिस्टम की, सॉफ्टवेयर की, ड्राइवर्स की, फिर गेम्स इंस्टॉल की। बट जो गेमिंग कंसोल्स होते हैं वो डायरेक्ट प्लग एंड प्ले होते हैं भैया, सीधा तार से कनेक्ट करो एंड ऑपरेटिंग सिस्टम होता ही है उनमें, इजी टू यूज इंटरफेस है, यूआई यूआई बहुत सिंपल है, आराम से अपना बंदा बच्चा बड़ा कोई भी गेम खेल सकता है। थर्ड एडवांटेज है गेमिंग कंसोल्स का, वो है उनके गेम्स के टाइटल्स। जी हाँ भाई लोग, प्ले स्टेशन में स्पेशली आपको तगड़े तगड़े एक्सक्लूसिव टाइटल्स मिलते हैं जो आपको पीसी में कभी नहीं मिलेंगे। वैसे हो सकता है कभी मिल जाए, जैसे गॉड ऑफ वॉर वाली आ गई है पीसी में, बट अभी के लिए नहीं है। जैसे कि लास्ट ऑफ अस सीरीज हो गई, अनचार्टेड हो गई, स्पाइडरमैन हो गई, गॉड ऑफ वॉर रैग्नारोक हो गई, ऐसी और बहुत सारी गेम्स जो है वो प्ले स्टेशन एक्सक्लूसिव है, लेकिन पीसी में आपको देखने को नहीं मिलती। अब कंसोल्स के कुछ डिसएडवांटेजेस की बात करते हैं। सबसे पहला मेजर डिसएडवांटेज, गेमिंग कंसोल को आप अपग्रेड नहीं कर सकते, जो उसमें हार्डवेयर आपको मिलता है वही आपको रखना पड़ेगा सालों साल। जबकि जो गेमिंग पीसीज है, जैसे कि ये एमएसआई वाला पीसी है, इसमें भाई हम एसएसडी भी बढ़ा सकते हैं, रैम भी बढ़ा सकते हैं। हालांकि ये प्री बिल्ड वाला है तो इसमें प्रोसेसर और जीपीयू नहीं बढ़ा सकते, बट नॉर्मल जो गेमिंग पीसीज होते हैं उनमें आप कुछ भी बढ़ा सकते हो अपने बजट के हिसाब से। जबकि ये जो ps5 है वैसा का वैसा ही रहेगा जैसा लॉन्च पे था। सेकंड डिसएडवांटेज है भाई लिमिटेड एफपीएस का। जो अपने गेमिंग कंसोल्स है भाई वो फोर के एट के में आपको गेमिंग तो करवा देंगे, बट एक पर्टिकुलर एफपीएस पे लॉक्ड होते हैं। जैसे पी एस फोर थर्टी या सिक्सटी एफपीएस पे था, ऐसी ये वन ट्वेंटी एफपीएस पे है। लेकिन जो हमारे गेमिंग पीसीज होते हैं ना, उसमें जितना आप पैसा डालते जाओगे उतना ही एफपीएस लेते जाओगे। फॉर एग्जाम्पल दोनों का अगर मैं कंपैरिजन बताऊं तो इसमें भाई फोर के में G T A five one twenty F P S तक सपोर्टेड है, आपको पता ही होगा। इस पीसी में हमने जी टी ए फाइव टेस्ट करी है एंड आप स्क्रीन पे एफपीएस देख सकते हो भाई एक सौ बीस के ऊपर ही जा रहे थे, कभी एक सौ चालीस भी हो रहे थे, कभी एक सौ बीस, एक सौ तीस रह रहे थे। फिर हमने गॉड ऑफ वॉर टेस्ट करी दो हज़ार अट्ठारह वाली, जो हमारा ये gaming pc है भाई आराम से सौ, एक सौ दस F P S four K high settings में दे रहा था हमें। थर्ड हमने पबजी टेस्ट करी, ये भी भाई आराम से one fifty F P S, one sixty F P S दे रहा था। तो मेन मेरा कहने का मतलब ये है, जो कॉम्पिटिटिव गेम्स होती है ना भाई, वो ज्यादातर लोग प्रेफर करते हैं पीसी में खेलना, क्योंकि उनमें हाई एफपीएस चाहिए होते हैं उनको एंड कीबोर्ड माउस से खेलना होता है। हालांकि जो कंसोल्स है ना उनमें भी आप कीबोर्ड माउस कनेक्ट करके काफी गेम्स एंजॉय कर सकते हो। मैंने एक ये गेम सर वाली वीडियो बनाई थी, आप चेकआउट कर लेना। इसमें मैंने पी एस फाइव के साथ ये गेमिंग कीबोर्ड और माउस चेक किया था, काफी गेम्स में सपोर्ट था, काफी में नहीं था। बट पीसी की जितनी भी गेम्स है सब में आपको कीबोर्ड माउस प्लस कंट्रोलर दोनों के सपोर्ट मिलते हैं। तो पीसी ना इस मामले में थोड़ा सा एडवांटेज ले जाता है। एंड कॉम्पिटेटिव गेम्स भी जो है वो पीसी को ही लोग ज्यादा प्रेफर करते हैं एज कंपेयर टू ps5 या फिर कोई भी गेमिंग कंसोल। अगला डिसएडवांटेज है गेमिंग कंसोल का, वो है भाई मल्टीटास्किंग या फिर काफी सारे काम एक ही डिवाइस से करना। जैसे कि हमारा जो gaming pc है उसमें आप एडिटिंग कर सकते हो, लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हो, एनिमेशन कर सकते हो, ऑफिस का काम कर सकते हो, वर्ड, एक्सेल, डॉक्यूमेंट सब बना सकते हो। बट जो अपना ps5 या गेमिंग कंसोल है उसमें आप प्रॉपर बस गेमिंग ही कर सकते हो। हाँ, मूवीज देख सकते हो, मीडिया कंज्यूम कर सकते हो, नेटफ्लिक्स एंड चिल, ये सब आप कर सकते हो। बट ये जो ऑफिस का काम है या फिर प्रॉपर लाइव स्ट्रीमिंग हो गया, वेबकैम लगा के ढंग से अच्छी क्वालिटी की, या एडिटिंग करना हो गया, एनिमेशन सीखना हो गया, फोटोशॉप करना हो गया, वो सब इसमें नहीं हो पाएगा। नेक्स्ट डिसएडवांटेज है मोडिंग कम्युनिटी के लिए। पीसी की जितनी भी गेम्स है ना उनके भाई मोड्स अवेलेबल होते हैं, जी टी ए फाइव का ले लो, रेड डेड का ले लो, जी टी ए फोर का ले लो, बट ps5 या गेमिंग कंसोल्स में आपको मोड्स नहीं देखने को मिलते हैं। तो आपको अगर लैम्बोर्गिनी चलानी है जी टी ए फाइव में, आने वाली जी टी ए सिक्स में, उस चीज के लिए भाई gaming pc ही प्रेफर करना पड़ेगा आपको, कंसोल में नहीं होगा। एंड गेम्स की बात करें तो भाई प्राइसेस दोनों ही कंसोल और पीसी में लगभग सेम ही होते हैं, थोड़ा बहुत सेल वेल चल रही हो तो डिफरेंस आ जाता है। एंड टाइटल्स भी अच्छे अच्छे दोनों ही डिवाइसेस में है, बट एक्सक्लूसिव ज्यादा कंसोल में ही होते हैं, मैंने बताया जैसे कि स्पेशली पीएस में। एंड साथ ही साथ में भाई जेल ब्रेक से रिगार्डिंग भी अगर जो लोग पायरेसी को सपोर्ट करते हैं या फ्री में गेम में खेलते हैं तो वो भी दोनों में ही पॉसिबल है। पी एस फाइव में तो नहीं है अभी, बट आ जाएगा मुझे पता है। इसके अलावा भाई ग्राफिक कंपैरिजन की बात करें तो मैं स्क्रीन के लेफ्ट साइड में पी एस पे आपको गेम्स खेल के दिखाता हूँ और राइट साइड में पीसी पे गेम्स चल रही है। सबसे पहले आप जी टी ए फाइव का डिफरेंस देख सकते हो दोनों में ही। मुझे पर्सनली भाई पीसी में जो है वो बेटर ग्राफिक्स लगे as compare to G T A five जो हमने कंसोल में खेली। अब क्योंकि पीसी के हमारे स्पेक्स अच्छे खासे हैं तो हमने बिल्कुल मैक्स सेटिंग पे कर रखा था जी टी ए फाइव को, जिससे भाई एफ पी एस तो अच्छे मिल ही रहे थे बट ग्राफिक्स ना ऐसे निखर के आ रहे थे। जबकि जो पी एस फाइव है उसमें आप ज्यादा सेटिंग वेटिंग छेड़ सकते नहीं हो, जो है वही है, समझ गए ना। तो ये भाई मोटा मोटा डिफरेंस था एक gaming pc एंड एक गेमिंग कंसोल के बीच में। आई होप इस वीडियो को देखने के बाद अपना डिसीजन बना पाओगे कि आपको एक पीसी खरीदना है या पीएस खरीदना है या मतलब कंसोल खरीदना है। बाकी मेरे हिसाब से ये एमएसआई का पीसी भाई बहुत बीस्ट पीसी है, मतलब अस्सी हजार रुपए में इतने तगड़े स्पेक्स और इतनी अच्छी गेमिंग एडिटिंग सब करवा देता है। स्पेशली क्रिएटर्स के लिए बना है, नाम भी क्रिएटर पी फिफ्टी है इसका। बट अगर आप बजट कैटेगरी में देख रहे हो, आपका चालीस पचास हजार का बजट है, तो भैया आंख बंद करके पीएस के साथ ही जाना चाहिए, क्योंकि गेमिंग प्रॉपर यही करवा पाएगा इतने कम पैसों में। बाकी वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, आपका फेवरेट क्या है पीसी या कंसोल नीचे कमेंट्स में बताना, और मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and as always, तीखे रास्तों पे नहीं पड़ना फीका। चलो जी बाय।